Hello friends, welcome to Sahosoft Solutions. दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने देखा कि किस तरीके से हम एक वेब पेज बनाते हैं यूजिंग ओनली HTML। मतलब एक हमने प्रोफाइल वेबसाइट बनाकर दिखाया था पिछले वीडियो में, कंप्लीट वेब पेज केवल HTML में। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप जरूर विजिट करिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरे Playlist का लिंक है, उस पर क्लिक करके पूरे Playlist को बुकमार्क कर लीजिए ताकि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। जैसा कि इस सीरीज में हम लोग कंप्लीट Web Development का कोर्स ट्रेनिंग करने, करने वाले हैं और जहां अभी हम HTML देख रहे हैं, इसके बाद CSS, javascript, jQuery, Bootstrap, बहुत कुछ हम देखने वाले हैं। फिर हम प्रोजेक्ट भी डेवलप करना सीखेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट Playlist है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है, इसको मिस मत करिए, एक एक वीडियो को देखिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकॉन को क्लिक कर लीजिए ताकि तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले जैसे ही मैं कोई नया वीडियो डालूं। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ ताकि सबको देखने को मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को। और सबसे पहले हम देखते हैं कि लिंक होता क्या है। देखिए, लिंक एक हाइपर लिंक्स होता है जहां पर हम क्लिक करते हैं तो हम जंप कर जाते हैं किसी दूसरे डॉक्यूमेंट पर। जैसे आपने वेबसाइट वगैरह में कहीं मेनू देखता होगा, देखा होगा आपने, कहीं लिंक देखा होगा, उस पर क्लिक करते हैं दूसरा पेज ओपन हो जाता है। कुछ लिंक इंटरनल होते हैं, जैसे कि उसी प्रोजेक्ट में आपका कोई पेज होता है उस पर हम विजिट करते हैं। कुछ लिंक ऐसे होते हैं जो एक्सटर्नल होते हैं, किसी दूसरे वेबसाइट पर लेकर जाते हैं। तो हर तरह का लिंक हम यूज करना सीखेंगे। जैसे मान लीजिए कि हमने एक H R E F anchor tag लिया, उसमें एच आर ई एफ के अंदर अपना इंटरनल पेज का लिंक डाल दिया और यहाँ पर लिख दिया अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, उसी प्रोजेक्ट के अंदर दूसरे पेज पर आप चले जाइएगा। ये सब करके देखने वाले हैं। सपोज करिए कि हमने अपने वेबसाइट पर आपको विजिट कराना है तो हम यहाँ पर अपने एच आर ई एफ के अंदर अपने वेबसाइट का यू आर एल डाल देंगे, तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे दूसरे पेज पर चले जाएंगे। कुछ इसके एट्रीब्यूट्स भी होते हैं जिसको आपका जरूर जानना जरूरी है। जैसे एंकर टैग क्या करता है, एक लिंक आपको देता है जिसको लिंक पर क्लिक करके आप कहीं विजिट करते हैं, ठीक है, जंप करते हैं किसी दूसरे साइट पर, दूसरे डॉक्यूमेंट पर। इस, उसके अंदर एच आर ई एफ का क्या काम है? एच आर ई एफ का काम है कि वो लिंक का एड्रेस रखता है, जहां पर एच आर ई एफ के अंदर ही आप किसी भी लिंक का, किसी पेज का, किसी यू आर एल का एड्रेस रखते हैं। जिस जैसे हम लिंक पर क्लिक करते हैं तो यही एच आर ई एफ के अंदर जो लिंक डला रहता है, एड्रेस डला हुआ रहता है, उसी पर आप विजिट करते हैं। एक टारगेट भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। टारगेट एट्रीब्यूट वो क्या करता है, जैसे आप लोग किसी लिंक को बनाते हैं तो उस पर क्लिक करते हैं तो आप सेम टैब में आपका दूसरा पेज ओपन हो जाता है। आप चाहते हैं कि नहीं दूसरे टैब में ओपन हो, तो टारगेट एक एट्रीब्यूट है, उसमें कुछ उसके वैल्यू होते हैं, जैसे सेल्फ होता है, ब्लैंक होता है, उन सब का मतलब आपको बताऊंगा। बहुत इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है, बहुत ज़्यादा यूज होने वाला एट्रीब्यूट है। आईएमजी को देखिए, आईएमजी टैग को भी एक लिंक बना सकते हैं। जैसे कोई इमेज है, आप चाहते हैं कि उस इमेज पर क्लिक करिए तो हम दूसरे साइट पर चले जाएं, या फिर उस इमेज से रिलेटेड जो भी साइट हो, जो पेज हो, वो ओपन हो जाए। तो मतलब पूरे के पूरे इमेज को आप टारगेट कर सकते हैं। एक टेक्स्ट को तो कर ही सकते हैं, पूरे इमेज को भी कर सकते हैं। जैसे कोई इमेज होता है और उस पर क्लिक करने के बाद उस इमेज का जो कोई दूसरा वेबसाइट होता है उसको ओपन करना है तो वहाँ पर ओपन करके चले जाते हैं। अगर मान लीजिए कि आपको मेल का एक लिंक बनाना है कि जैसे उस पर कोई क्लिक करे तो हमारा बाय डिफ़ॉल्ट जो बिहेवियर हो, हमारे लैपटॉप का, मोबाइल का जो मेल है वो ओपन हो जाए, वो वहाँ पर मेल शूट करने के लिए हम टाइप करें और मेल शूट हो जाए। तो मेल टू एक होता है टैग। उसके बाद एक टेल होता है, चाहते हैं कि आप हम जैसे नंबर पर क्लिक करें तो कॉल लग जाए। तो इस तरह के सारे एक्टिविटी हम देखने वाले इस वीडियो ट्यूटोरियल में। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको अच्छे से समझिए क्योंकि हर वेबसाइट में ऐसा काम आता ही आता है। तो मैं डायरेक्टली लिए चलता हूँ आप लोग को प्रोग्राम में, वी एस कोड में, जहाँ पर हम लोग इसको इम्प्लीमेंट करके एक एक को देखेंगे। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में ये प्रोफाइल वेबसाइट बनाया था, तो इसी को मैं एक बार ओपन कर लेता हूँ और इसी में कुछ हम अलग-अलग तरीके से लिंक इम्प्लीमेंट करके देखने वाले हैं। इसको अच्छे से समझिए। देखिए हमारा ओपन हो गया ये, ये हमने पिछले वीडियो में बना के दिखाया, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एक चीज़ हमने करके दिखाया था कैसे होता है क्या होता है, ठीक है। तो सपोज करिए कि हमें कोई एक लिंक बनाना है, एक बेसिक लिंक बनाकर आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ पर एक लिंक बनाया, जैसे यहाँ पर टैग है और यहाँ पर मैंने एक एंकर टैग डाल दिया, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि इस पर जैसे ही क्लिक करूँ तो गो टू गूगल, नॉर्मल ऐसे ही दिखा रहा हूँ, नहीं तो आप फेसबुक कुछ भी लिख लीजिए। एक बेसिक लिंक दिखा रहा हूँ, यहाँ पर लिख दीजिए एच टी टी पी एस और slash W W W dot Google dot com, ठीक है। अब सेव करिए, चलिए ब्राउजर पर, और यहाँ पर देखिए गो टू गूगल, ठीक है। इस पर क्लिक करिएगा तो गूगल डॉट कॉम ओपन हो गया। देखिए कितना इजी है। और ये क्या हो रहा है, इसी जैसे बैक करेंगे तो आप सेम टैब के अंदर ओपन हो रहा है। मैंने बताया कि एक टारगेट ब्लैंक भी होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इस पर क्लिक करने पर जो एक ही टैब के अंदर ओपन हो जा रहा है, इसको आप चाहें कि दूसरे टैब में ओपन कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आइए और यहाँ पर देखिए एक एट्रीब्यूट होता है, लिख सकते हैं आप टारगेट। देखिए टारगेट, इसमें ब्लैंक, पेरेंट, टॉप बहुत सारे एट्रीब्यूट होते हैं, इसको आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप टारगेट ब्लैंक करते हैं, ठीक है, देखिए ब्लैंक करेंगे तो दूसरे टैब में ओपन हो जाएगा, अगर सेल्फ करते हैं तो उसी टैब में रहेगा। पेरेंट और टॉप के बारे में भी आगे बताऊंगा, ठीक है। तो अगर ब्लैंक करिएगा तो देखिए दूसरे टैब में ये ओपन हो जाएगा अभी के अभी, ठीक है। कैसे होगा, देखिए यहाँ पर सेव करिए, सेव करने के बाद चलिए ब्राउजर पर। अब देखिए इस पर जैसे ही क्लिक करूंगा देखिए दूसरे टैब में ओपन हो रहा है। यहाँ पर क्लिक करिए दूसरा टैब ओपन हो जाए। देखिए अलग अलग टैब ओपन होता चला जा रहा है। इसको बंद कर दीजिए, इसको बंद कर दीजिए, ठीक है। अभी देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो दूसरे टैब में ओपन हो रहा है। तो ये एक फीचर है, इसका एट्रीब्यूट है। अब अगला चीज देखिए, इसको हम करते हैं कमेंट। अब चाहते हैं हम, जैसे मान लीजिए कि हमारा ये वेब पेज पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि founder and CEO of Sahosoft technology. मैं चाहता हूँ कि कभी कहीं आप लोग देखते होंगे पूरे टेक्स्ट में किसी किसी वर्ड को लिंक बनाया हुआ रहता है, ठीक है। तो आप चाहते हैं कि sahosoft टेक्नोलॉजी एक लिंक बन जाए, उस पर क्लिक करें तो sahosoft का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाए, ठीक है। तो वो भी आप काम कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए अभी दिखाता हूँ बहुत ईजी तरीके से। आप यहाँ पर एक एंकर टैग लीजिए, एंकर टैग, ठीक है, और जिसको लिंक बनाना है उस टेक्स्ट को आप क्या करिए, कट करके इस यहाँ पर डाल दीजिए और यहाँ पर अपने वेबसाइट का यूआरएल डाल दीजिए, एच टी टी पी एस, ठीक है, और यहाँ पर एच टी टी पी एस करने के बाद slash W W W dot sahosoft tech dot com. दो दो वेबसाइट है, sahosoft डॉट कॉम या sahosoft टेक डॉट कॉम, किसी को विजिट करा सकते हैं। सेव करिए, चलिए ब्राउजर पर, और इस पर देखिए लिंक बन गया। आप अभी ब्लू कलर का दिख रहा है, बाय डिफॉल्ट नेचर होता है ब्राउजर का, अगर ब्लू है तो मतलब कि आपने इस पर विजिट नहीं किया है। जैसे इस पर क्लिक कर रहे हैं तो पर्पल हो जाएगा, मतलब आप विजिट कर चुके हैं। कभी रेड आता है तो सोचिए कि वो लिंक एक्टिव है। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे, ठीक है, देखिए sahosoft टेक डॉट कॉम का वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो गया आपके लिए। अभी क्या ओपन हो रहा है, सेम टैब में ओपन हो रहा है। ये आपका ये sahosoft का ऑफिशियल वेबसाइट है, जहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज बुक्स अवेलेबल हैं, आप इस पर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा चीज देखिए, यहाँ पर आइए, मैं चाहता हूँ कि इस पर क्लिक करें तो दूसरे टैब में ओपन हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर टारगेट ब्लैंक कर लीजिए, इसी के अंदर टारगेट ब्लैंक, ठीक है। अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्या होगा, इस पर क्लिक करते ही देखिए दूसरे टैब में ओपन हो गया और ये आपका टैब एज इट इज है। तो इस तरीके से हमने केवल इतने ही वर्ड को एक लिंक बना दिया, कितना इजी है, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। दूसरा चीज कि अब मान लीजिए कि हम यहाँ पर आते हैं, ठीक है, और इस इमेज को हम टारगेट करते हैं कि इस इमेज पर क्लिक करें तो दूसरा कोई लिंक ओपन हो जाए, ठीक है। तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पर आते हैं, ये इमेज है हमारा, ये इमेज, इसको एक एंकर टैग के अंदर डाल दीजिए। एक एंकर टैग लिया हमने और इसको हमने पूरे के पूरे इमेज को कट करके यहाँ पर डाल दिया। जैसे ही हम डालेंगे तब देखिए यहाँ पर ब्राउजर पर चलिएगा तो देखिए पूरा इमेज जो है टारगेट हो चुका है। देखिए हैंड आ गया, लिटिल हैंड, मतलब लिंक बन, जैसे यहाँ पर लिंक नहीं बन रहा है, यहाँ पर ऐसे लिंक आया, इस पर क्लिक करते कुछ हो नहीं रहा है। आप चाहें तो इस पर क्लिक करके, जैसे मान लीजिए हम चाहते हैं कि किसी एक पेज को हम टारगेट कर दें, जैसे मान लीजिए कि हम सपोज करिए कि ये हमारा पेज है, इस पेज को हम टारगेट करना चाह रहे हैं, इस पर हमने क्लिक किया और हम चाहते हैं कि जैसे ही हमारे इमेज पर कोई क्लिक करे तो ये वाला पेज ओपन होने लगे, ठीक है। हम आएंगे यहाँ पर और यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर एच आर ई एफ के अंदर इसको डाल देंगे सेव, और इसको भी हम टारगेट ब्लैंक कर देते हैं ताकि दूसरे टैब में ओपन हो, ठीक है। चलते हैं ब्राउजर पर, देखिए ये हमारा होम पेज है, हम sahosoftech डॉट कॉम का, इस पर आते हैं और इस पर इमेज पर जैसे ही क्लिक करेंगे दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। देखिए ये पेज ओपन हो, तो अब इसको टारगेट करके कोई भी वेबसाइट का लिंक देंगे वहां पर जाकर ओपन हो जाएगा। देखिए ये पेज ओपन होने लगा, एंगुलर का जो कोर्स चल रहा है उसका लिंक ओपन हो गया। तो इस तरीके से पूरे के पूरे इमेज को टारगेट कर सकते हैं, किसी वर्ड को टारगेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप लोग करते क्या, रिज्यूम वगैरह बनाते हैं, तो रिज्यूम में हम क्या करते हैं कि जो प्रोजेक्ट वगैरह दिखाते हैं तो वहाँ पर प्रोजेक्ट पर दिखाने के बाद जैसे एसीएल टेक्नोलॉजी है तो आप इस पर लिंक डाल देंगे। कोई प्रोजेक्ट हमने डाल रखा है तो उस प्रोजेक्ट का, जैसे ये प्रोजेक्ट है sahosoftech डॉट कॉम, तो इसको लिंक बना दीजिए। जैसे देखिए मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर अलग अलग वेबसाइट ओपन हो जाएगा। जैसे sahosoftech डॉट कॉम है तो यहाँ पर आप एंकर टैग लीजिए, ठीक है, और पूरे के पूरे इस पैराग्राफ को कट करके इस एंकर टैग के अंदर डालिए, ठीक है, और यहाँ पर आप लिख दीजिए H T T P S colon W W W dot sahosoftech dot com, इसको आपने डाल दिया। टारगेट ब्लैंक कर दीजिए, ठीक है, टारगेट ब्लैंक सेव। अब यहाँ पर sahosoft डॉट कॉम है तो इसको भी आप बना सकते हैं एंकर टैग, ठीक है, पूरे के पूरे इसको कट करिए और इसके अंदर डाल दीजिए और यहाँ पर आप लिखिए एच टी टी पी एस और W W W dot sahosoft dot com, ठीक है, दोनों वेबसाइट का हमने प्रोजेक्ट का लिंक डाल दिया। तो इस तरीके से हम डाल देते हैं ताकि कोई डायरेक्टली विजिट कर सके क्लिक करके यहीं से, ठीक है। सेव करिए। अब चलिए ब्राउजर पर, यहाँ पर आइए। अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो sahosoftech डॉट कॉम ओपन हो जाएगा, ठीक है, और नीचे वाले पर क्लिक करेंगे तो sahosoft डॉट कॉम हो जाएगा। इसको हमने टारगेट ब्लैंक नहीं किया है तो यहीं पर ओपन हो गया पुराना वेबसाइट, ठीक है। ये हमारा पुराना वेबसाइट है और ये हमारा अभी लेटेस्ट वेबसाइट जो चल रहा है, ठीक है। तो दोनों को हमने टारगेट कर दिया, इसको टारगेट ब्लैंक कर देंगे यहाँ पर तो ये दूसरे लिंक में ओपन होने लगेगा। यहाँ पर आप कर दीजिए टारगेट ब्लैंक, ठीक है, तो ये भी अब दूसरे टैब में ओपन हो जाएगा। ये भी देखिए दूसरे टैब में ओपन हो गया। तो इस तरीके से आप लिंक बना सकते हैं। दूसरा चीज कभी-कभी आप लोग देखते होंगे, जैसे मान लीजिए ऊपर है हमारे यहाँ पर लिंक बना है कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ठीक है, और वो लिंक हमारे इसी पेज पर हमें विजिट कराना है आईडी के बेस। मैं चाहता हूँ कि जैसे इस पर क्लिक करूँ तो ये कॉन्टैक्ट डिटेल्स वाला चीज ओपन हो जाए, चाहे प्रोजेक्ट डिटेल्स हमारे दिखने लगे, ठीक है। प्रोजेक्ट डिटेल्स का हम लिंक बनाना चाहते हैं यहाँ पर प्रोजेक्ट्स, और उस पर क्लिक करें तो यहाँ पर आप प्रोजेक्ट वाले पर आ जाएं, ठीक है। तो मतलब सेल्फ, मतलब सेम पेज पर आप ऊपर नीचे जाना चाहते हैं किसी लिंक पर क्लिक करके, तो आप ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे देखिए, जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पर ऊपर में हम दूसरे पेज पर भी विजिट करना सिखाएंगे अभी, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर हमने एक बना दिया पैराग्राफ और यहाँ पर लिख दिया हमने प्रोजेक्ट्स, ठीक है। और इसको मैंने क्या कर दिया, एंकर टैग, और इस पूरे प्रोजेक्ट्स को हमने कट करके और यहाँ पर डाल दिया, ठीक है। अब ये आईडी के बेस पर जाएगा, अगर सेम पेज, सेम पेज पर आपको विजिट कराना है। अगर दूसरा कोई पेज होता है तो उस पेज के यूआरएल लेते हो, जो मैं अभी दिखाऊंगा, ठीक है। अगर मान सेम पेज पर जाना है तो हम क्या करेंगे, जो प्रोजेक्ट है इसको हम एक आईडी दे देंगे, ठीक है। आईडी दे दिया हमने और इक्वल टू हमने इसे डाल दिया प्रोजेक्ट, ठीक है। और इसको हम कॉपी करेंगे, कॉपी करके और यहाँ पर, यहाँ पर टेम्पलेट रेफरेंस वेरिएबल बनाया जाता है हैश के साथ, ठीक है। और ये हमने डाल दिया। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो हम इसी पेज पर जहां पर ये प्रोजेक्ट्स होगा वहां पर चला जाएगा लिंक हमारा, ठीक है। कैसे, देखिए ये भी बहुत कम का चीज़ है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए प्रोजेक्ट डिटेल्स आ गया, देखने लगा। देखिए आपको दिख रहा होगा कि थोड़ा सा स्क्रॉल हो रहा है। अगर नीचे कुछ और भी लिखा हुआ रहता तो ऊपर चला आता। जैसे मान लीजिए देखिए इस पर मैंने क्लिक किया, देखिए आ गए, मतलब ये दिखने लगा। अगर मान लीजिए कि इसके नीचे और भी कुछ होता तो और भी ये ऊपर चला जाता है। जैसे मान लीजिए हम दिखाई देते हैं यहाँ पर कुछ और भी कुछ ज़्यादा चीज़ें लिख देते हैं ताकि ऊपर चला आए, आपको दिखने लगे। जैसे मान लीजिए हमने लिखा पैराग्राफ लोरियम, ठीक है, और इसको हमने कॉपी करके, ठीक है, paste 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 paste, ठीक है, इस तरीके से हमने कर दिया। अब देखिए अब यहाँ पर नीचे बहुत कुछ बना हुआ है, तो अब इस पर क्लिक करेंगे तो और ऊपर दिखेगा, देखिए आगे यहाँ पर, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसको टारगेट कर रहे हैं कि हम यहाँ पर चले गए। अब दूसरा चीज देखिए कि अगर आप चाहते हैं कि हम इंटरनल ही किसी पेज पर विजिट कर जाएं, जैसे मान लीजिए हमारा अबाउट अस का पेज है, कॉन्टैक्ट अस का पेज है, उस पर विजिट कराना है तो हम लिंक यहाँ बनाएंगे और उस पर विजिट करा देंगे, दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। कैसे, उसके लिए मान लीजिए हम यहाँ पर एक दूसरा पेज बना लेते हैं, एक लिखते हैं about us dot H T M L, पहले से शायद इसमें है अबाउट अस का, अबाउट ये फाइल और फोल्डर ऑलरेडी एग्जिस्ट बता रहा है, तो अबाउट अस पहले से है, ठीक है। तो अबाउट अस ये पेज है, चलिए मैं इसी को लिंक करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा बना देता हूँ कि ओपन होगा तो क्या लिखेगा। यहाँ पर लिखता हूँ H one this is about, about us page, हमने किसी वीडियो में बताया होगा अबाउट अस पेज बनाने के लिए। तो अब इसको हम यहाँ पर टारगेट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लिखते हैं, हम्म, यहाँ पर हम बनाते हैं, ठीक है, एक और एंकर टैग, और यहाँ पर हम एक काम करते हैं पैराग्राफ ना करके इसको एंकर टैग के अंदर हम डालते हैं और लिखते हैं अबाउट अस, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अब आपको देखना है जिस तरीके से आपने इमेज का पाथ सेट किया था, यहाँ पर देख रहे हैं आपने इमेज का पाथ यहाँ पर सेट किया है, इमेज इधर आइए, ये इमेज का पाथ आपने सेट किया था इमेजेज के अंदर। अब ये अबाउट अस का पेज भी आपके सेम रूट पर है, तो आप यहाँ पर डायरेक्टली अबाउट अस लिख सकते हैं। आप ऐसे करेंगे तो देखिए सब कुछ दिख रहा है यहाँ पर, किस पेज को सेट करना है, मतलब कंट्रोल और स्पेस हिट करिएगा तो सब दिखा देगा यहाँ पर, और आपने अबाउट अस को सिलेक्ट कर लिया। अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो अबाउट अस का पेज ओपन हो जाएगा। मैं इसको टारगेट ब्लैंक कर देता हूँ ताकि दूसरे टैब में ओपन हो या दिखे आपको, ठीक है। नहीं तो क्या हो रहा है कि उसी टैब में ओपन हो जा रहा है और पिछला वाला पेज चला जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आइए, अबाउट अस पर हमने क्लिक किया, जैसे अबाउट अस पर क्लिक करेंगे देखिए अबाउट अस का पेज ओपन हो गया। मतलब कि आप सेम डोमेन में हैं, सेम प्रोजेक्ट के अंदर है, और इस पर हम क्लिक कर रहे हैं तो आपके यहाँ पर नीचे चले आ रहे हैं, ठीक है। और इस पर क्लिक कर रहे हैं तो दूसरे, मतलब ये आपका एक्सटर्नल लिंक हो गया, ठीक है, ये आपका इंटरनल लिंक हो गया, और ये आपके सेम पेज पर का लिंक हो गया, ठीक है। इस पर क्लिक कर रहे हैं तो आप दूसरी वेबसाइट पर चले जा रहे हैं, और इस पर आपने क्लिक किया तो सेम आपके प्रोजेक्ट के अंदर ही दूसरा पेज है, ठीक है। और इस पर क्लिक कर रहे हैं तो उसी पेज पर है, बस आपका प्लेस चेंज हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से अलग अलग काम होता है। अब मैं आपको और भी बताता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे कॉन्टैक्ट अस में ईमेल आईडी डाला हुआ है, नंबर डाला हुआ है, मैं चाहता हूँ कि ये ईमेल आईडी लिंक बन जाए और इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूँ तो हमारा ईमेल ओपन हो जाए और वहाँ से हम मेल सेट सेंड कर सकें, या हम ये Mobile number पर हम क्लिक करें तो हमारा कॉल लग जाए इस Mobile number पर। अगर अगर आप मोबाइल फ़ोन में ओपन करेंगे वेबसाइट, इस पर क्लिक करेंगे तो फ़ोन लग जाएगा, ठीक है। जो बाय डिफ़ॉल्ट बिहेवियर होता है ओपन हो जाएगा। यहाँ ब्राउजर है, लैपटॉप रहेगा तो उसमें तो उसका बिहेवियर नहीं होता है, पूछेगा कि जूम से करना चाहते हैं, स्काइप से करना है, इस तरीके से पूछने लगेगा। चलिए करके देखते हैं एक बार इसको भी। इसके लिए होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर ये आपका ईमेल है, तो इसको हमें टारगेट करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे एंकर टैग, एंकर क्या हो जा रहा है, एंकर टैग, ठीक है। और इसको कट करके इसके अंदर हमें डाल दिया, ठीक है। और इसके अंदर एच आर ई एफ नहीं बनाएंगे, ठीक, एच आर एफ सॉरी, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, लिंक तो हमारा बनेगा ही, एच आर ई एफ के अंदर हम लिखेंगे मेल टू, ठीक है, और कॉलन। अब किस पर मेल करना है, बस इसको इसी ईमेल आईडी को मेल करना है, तो कॉपी करिए और यहाँ पर डाल दीजिए। अब देखिए क्या होता है, मेल टू ये जो एट्रीब्यूट है ये क्या करता है, देखिए आइए यहाँ पर इस पर क्लिक करिए। अब इसमें देखिए लिंक बन चुका है, हमने विजिट नहीं किया तो ये ब्लू कलर का दिख रहा है, ये विजिट करके तो पर्पल हो गया है, ठीक है। अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे देखिएगा क्या हो रहा है, वो बोल रहा है कि इस मेल से करना चाहते हैं फायरफॉक्स, आउटलुक किससे करना चाहते हैं, ठीक है। आउटलुक से करना चाहेंगे तो तुरंत इसको क्लिक करेगा, क्लिक करिए और आउटलुक आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आउटलुक में आपका कंपोज वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा और ये आपका टू में ये ईमेल आईडी चला गया, ठीक है, टू में ये चला गया है। और यहाँ पर अपना सब्जेक्ट लिखिए, बॉडी लिखिए, मेल सेंड कर दिया, मेल चला जाएगा। तो मतलब बाय डिफॉल्ट नेचर आपका, बाय डिफॉल्ट बिहेवियर आपका लैपटॉप का ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब मैं मोबाइल को ओपन करना चाहता हूँ कि इस पर क्लिक करना तो मोबाइल फ़ोन में अगर ओपन हो रहा है वेबसाइट, इस पर क्लिक करने पर मोबाइल वाला जो कॉलिंग वाला सेक्शन ओपन हो जाए, वहाँ से हम कॉल कर सकें इस नंबर पर, तो भी हम कर सकते हैं। ऐसा आपने जरूर देखा होगा कहीं ना कहीं वेबसाइट में। तो यहाँ पर आइए, यहाँ पर हम क्या करेंगे, उसके लिए होता है, यहाँ पर हम लगाते हैं एंकर टैग, ठीक है, और इसको कट करके यहाँ पर डाल देते हैं और यहाँ पर हम डालते हैं टेल अ कॉलन, ठीक है, mobile number plus nine one dash eight five triple eight zero five seven three seven, ठीक है, सेव करिए और चलिए ब्राउजर पर, और देखिए Mobile number भी लिंक बन गया। इस पर क्लिक करेंगे तो ये बोल रहा है कि कैसे कॉल करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमने लैपटॉप पर ओपन किया है, ठीक है। कोई बोला कि कोई ऐप है आपके पास तो उस ऐप को ओपन कर लीजिए, आपका कॉल लग जाएगा, ठीक है। यही मोबाइल में ओपन करिएगा तो इस पर क्लिक करिएगा तो आपका कॉल का जो सेक्शन होता है ओपन हो जाता है और वहाँ से आप कॉल कर सकते हैं। तो इतने सारे तरीके के हमने यहाँ पर लिंक बनाना सीखा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी aapke mind me कोई भी कंफ्यूजन होता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।